नवस्कार दोस्तों मेरे नाम है विक्रम और स्वागत है आपका उमारे यूट्यूब चैनल लेर्ण टेक्निकल में आज की वीडियो में आपको इंफोमेशन दूँगा एक मैं जॉब्फेर की रोजकार मेला पहले भी ऐसी इंफोमेशन जो है आपको बताई थी वीडियो बनाइ थी उसके ओपर पूरी अगर आपको वीडियो नहीं देखिए तो उपर आई बटन पर आपको मिल जाएगी वह यहां पे दोस्तों दो तीन जगा पे और जो है वो जॉब फिर और और जारा जारा है इसी की जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ शुरू से लेके लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखेगा हो सकते वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आने वाली जोब अप्डेट आपको सबसे पहले मिल सके तो वीडियो को दोस्तों जो ही वो शुरू से लेके लास्ट तक कंप्लीट जो ही वो देखेगा ताकि आपको सारी चीजे समझ में आ जाए अगर एक भी चीज मिस्ट कर देंगे तो आपको कोई जो ह वो होने वाला है जौब फियर कैंपस की डिटेल यहां पे दी गई है आप देख सकते हैं एम आई गांधी कॉलेज कैंपस है अरावली गुजरात में पढ़ता है आठ नमबर को ही जो ही वो आपको रिजिस्टेशन करवानी है वहां पे जाके भी आठ नमबर को ही आपका ज चार्ट हो जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं 25 के करीब कंपनी जो आ सकती है जो मैनुफेक्ट्रिंग से रिलेटिट होंगी सर्विस इंशॉरेज और अधर सेक्टर भी जो हो सकते हैं टोटल नमबर विकेंसी जो ही वो 450 बताई जा रही है और यह जो नोटिफिकेशन है यह मैंने खुद बनाया है यह सारी जानकरी जो है मैंने सरकारी पोर्टल से ली है एक गौर्मेंट पोर्टल से ली है आप उसको NCS जो है वो बोल सकते हैं और उसी की जो है वो थू मैंने यह जानकरीया ली है तो यह जानकरीया जो है बिल्कुल करेक्ट है आप जो है वो ज से लेके सारे दस के पीच में आपकी registration हो जाएगी जो offline registration होगी वहाँ पे जाके बाकि online registration आप किसी भी time कर सकते हैं यानि कि एक तरह का आपको उस portal पे जाके registration करनी होगी registration ID आपके पास होनी चाहिए तब ही आप इसके लिए eligible होते हैं तो district level का है तो वहाँ की district के लोग जा सकते हैं अभी बढ़ते हैं दोस्तो जो है वो next जो होने वाला है यह दोस्तो placement drive जो है यह औरिसा में होने वाला है औरिसा में जो है आप placement drive है जो फिर आप बोल सकते हैं औरि से लेके 26 साल तक अगर आपकी एज है आप इसमें participate कर सकते हैं total number of vacancies दोस्तो 500 बताई जा रही है salary यहाँ पे 10,000 के क्रीप बताई कि यह हो सकता है जादा मिल जाए कई companyों में हो सकता है कुछ company आपको कम offer करें इसका भी दोस्तो जो interview होने वाला है वो लगपग same day होने वाला है 8 November को ही होने वाला है तो 8 November को आप वहाँ पे जाके interview दे सकते हैं 7 November शाम 5 बज़े तक आपको registration करनी है और इसकी registration on the sport तो होगी ही साथ ही साथ आपको एक तरह की registration जो है वो online पी कर देनी है link आपको description में मिल जाएगा यहाँ पे दोस्तों यह जो drive है यह सिर्फ और सिर्फ जो है वो female candidate के लिए है तो यह चीज़ ध्यान में रखीगा only for female यहाँ पे साफ साफ लिखा गया ह बाकी जादा जानकारी के लिए आप जो है वो description box जरूग check कीजेगा जो next जोस्तों job fair है यह भगलपूर बिहार में होने वाला है 6th November को और यह last job fair है अगर आपकी city का नाम नहीं आया है तो आप चैनल को subscribe कर सकते हैं और आने वाले दिनों में आपकी cities के बारे में भी जितनी से पहले जाके वहाँ पे अगर registration होगी तो on the spot registration भी आपको करवानी है यह 4 November से 6 November के बीच में आप जो है इसके लिए जो है वो कर सकते हैं registration और उसके बाद जो फिर जो start होगा वो 6 November सुपे 11 बजे हो जाएगा और शाम को 4 बजे खतम हो जाएगा job description में जादा जो है वो जान सरकारी है जिनको एक वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है तो आप हमारे टैलिग्राम चैनल को जोईन कर लिजे वहाँ पे हम लोग काफी सारी information जो है आप लोगों को देते रहते हैं link आपको description में मिल जाएगा तो यहीं लिखागे है दोस्तों सरकारी portal पे thank you very much इस वीडियो में